हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ रियलमी की तरफ से दो बहुत ही कमाल के स्मार्टफोन्स। एक तो दोस्तों रियलमी का 12X बहुत पॉपुलर है, ये आपको काफ़ी कमाल का फ़ोन मिलता है बारह साढ़े बारह हज़ार के आसपास। दूसरी तरफ रियलमी का Narzo 70 Turbo लॉन्च हुआ है दोस्तों लेटेस्ट पंद्रह हज़ार के आसपास। तो दोनों में ढाई हज़ार का फ़र्क है। अगर आप जो दोस्तों 12X खरीदने की सोच रहे हैं तो इस वीडियो में हम कंपेरिजन करेंगे Narzo 70 Turbo के साथ इसका, और देखेंगे आपको दोनों में क्या क्या खूबियाँ मिलती हैं, क्या आपको अपना थोड़ा सा बजट बढ़ा के नार्जो लेना चाहिए कम पैसों में 12X। तो जानने के लिए वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा, लाइक करके सब्सक्राइब कर लीजिए। Narzo 70 Turbo के साथ आपको जो है दोस्तों जैसे आप अनबॉक्स करते हैं यूज़र मैनुअल, फिर जो है दोस्तों कार्ड में सिम इजेक्टर टूल, फिर आपको ये सिंपल ट्रांसपेरेंट कवर दिया गया है कुछ इस तरीके के लुक में। इसके बाद आपको जो दोस्तों फ़ोन मिल जाता है रैपर के अंदर, जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। वाइट कलर में आपको जो है दोस्तों ये टाइप सी केबल दी गई है, लेंथ और क्वालिटी केबल की काफ़ी बढ़िया है। इसके बाद आपको रखा हुआ मिलता है दोस्तों ये वाइट कलर में चार्जर, जो कि आपको मिलता है दोस्तों एक 45 वॉट का सुपर वूक चार्जर 45 what. तो ये कुछ इस तरीके से बॉक्स के कंटेंट्स आपको मिलते हैं पंद्रह हज़ार में रियलमी के Narzo 70 Turbo के साथ। रेट के हिसाब से जो देखा जाए तो मतलब ठीक ठाक कंटेंट्स मिलते हैं। चलिए देखते हैं अगर आप अपने पैसे बचा के जो है 12X खरीद लेते हैं, जो कि बहुत पॉपुलर है और जो दोस्तों थोड़ा ओल्ड फ़ोन है, तो इसके साथ क्या क्या दिया गया है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं मिनी बॉक्स में सिम इजेक्टर टूल, फिर जो है दोस्तों कुछ यूज़र मैनुअल और एक दिया गया है दोस्तों सिंपल ट्रांसपेरेंट कवर, इसके साथ भी कुछ इस तरीके के लुक में, तो सिंपल कवर इसके साथ भी मिल जाता है। इसके बाद जो है दोस्तों आपको फ़ोन मिलता है रैपर के अंदर, फिर आपको मिल जाती है दोस्तों ये वाइट कलर में केबल, जो कि आपको USB to type C cable इसके साथ भी दी गई है, तो केबल की क्वालिटी इसकी भी काफ़ी अच्छी है। और लास्ट में रखा हुआ मिलता है दोस्तों वाइट कलर में वही सेम चार्जर 45 what का सुपर वुक, जैसा आपको Narzo 70 Turbo के साथ मिलता है। तो दोनों में बिल्कुल भी फर्क नहीं है, बॉक्स के कंटेंट्स बिल्कुल डिट्टो एक जैसे मिलते हैं। इस चीज़ में Realme 12X ही बढ़िया है क्योंकि पैसे बच रहे हैं और सेम कंटेंट्स आपको मिल जाते हैं बिल्कुल Narzo 70 Turbo के तरीके से। चलिए बात करते हैं दोस्तों डिज़ाइन को लेकर कौन सा फ़ोन ज़्यादा बढ़िया है। तो दोस्तों 12X के अंदर पर्पल कलर है मेरे पास ये, और जो है येलो ब्लैक कलर के कॉम्बिनेशन में है Narzo 70 Turbo। इन दोनों फ़ोन्स का डिज़ाइन जो है दोस्तों कैसा मिलता है मैं आपको करीब से दिखाता हूँ। तो दोनों के अंदर आपको बीच में कैमरे दिए गए हैं, प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन दोनों के अंदर आपको मिलता है, काफ़ी शाइनी डिज़ाइन है दोस्तों 12X का। और जो है दोस्तों दूसरी तरफ सिंपल प्लेन टाइप का कलर आपको मिलता है दोस्तों Narzo 70 Turbo में। सबसे मेन चीज़ तो डिज़ाइन की क्वालिटी है, वो तो दोनों के अंदर आपको एक जैसी मिल जाती है। और कैमरे का डिज़ाइन जो है थोड़ा सा नार्जो का बढ़िया लग रहा है, 12X का देख देख के थोड़ा सा मतलब ओल्ड टाइप का हो गया, पुराना टाइप का हो गया। नार्जो के अंदर आपको थोड़ा सा लेटेस्ट, थोड़ा सा और कस्टमाइज डिज़ाइन मिल जाता है, तो ये चीज़ आपको ज़्यादा बेटर दी गई है। बाकी दोस्तों डिज़ाइन वाइज मैं आपसे यही कहूँगा क्वालिटी में जब दोनों एक जैसे हैं तो इतना बड़ा मेजर फ़र्क नहीं पड़ता कुछ भी, दोनों ही स्मार्टफोन्स आपको सेम टाइप के मिल जाते हैं। बाकी दोस्तों आपको फिर भी जो है 12X ज़्यादा अच्छा लगा या फिर Narzo 70 Turbo, येलो कलर और ब्लैक कलर के कॉम्बिनेशन के साथ ये चीज़ मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Narzo के अंदर थोड़ा गेमिंग टाइप का डिज़ाइन मिलता है दोस्तों, इसके अंदर आपको जो है थोड़ा इस तरीके का लुक मिलता है, जैसे गेमिंग पर्पज से आपको ये फ़ोन लेना है। बाकी जो है बात करेंगे आगे Features जो है किसके अंदर ज़्यादा बढ़िया है। तो दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स में Realme के 12X के अंदर जो डिस्प्ले दी गई है वो मिल जाती है दोस्तों I P S full H D plus. दूसरी तरफ Narzo 70 Turbo में आपको ढाई हज़ार रुपये ज़्यादा खर्च करने के पास मतलब ज़्यादा खर्च करने के बाद जो है दोस्तों इसके अंदर ओ एल ई डी डिस्प्ले दी गई है। तो डिस्प्ले की क्वालिटी में काफ़ी बड़ा फ़र्क है। Narzo में डिस्प्ले की क्वालिटी बहुत ज़्यादा कमाल की है। अब मैं आपको दिखाता हूँ डिस्प्ले में कितना फ़र्क है, क्या फ़र्क है, आपको कलर्स में ब्राइटनेस में मिलता है। यूज़र इंटरफेस दोनों के अंदर आपको एक जैसा दिया गया है दोस्तों। दोनों फ़ोन्स में आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाएंगी। चलाने में दोस्तों दोनों ही स्मार्टफोन्स आपको एक जैसे टाइप के मिल जाते हैं, तो इस चीज़ में तो आपको फ़र्क नहीं मिलता। चलाने में दोनों ही स्मार्टफोन्स आपको सेम टाइप के दिए गए हैं। और रिफ्रेश रेट जो आपको मिलता है डिस्प्ले के अंदर, जो स्मूथनेस आपको मिलती है वो भी दोनों के अंदर आपको बराबर मिल जाती है। 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ दोनों स्मार्टफोन्स ही आते हैं, तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी स्मूथनेस को लेकर। आपको 12X भी काफ़ी बढ़िया मिलता है, Narzo 70 Turbo भी। तो ये चीज़ आपको दोनों के अंदर एक जैसी टाइप की दी गई है। तो रिफ्रेश रेट तो दोनों के अंदर काफ़ी बढ़िया मिल जाता है। साइज़ भी दोनों के अंदर आपको साढ़े छः इंच से, मतलब साढ़े छः इंच से थोड़ा सा और बड़ा दिया गया है। ये चीज़ भी सेम टाइप की है, लेकिन मैटर करती है अब डिस्प्ले की क्वालिटी। तो यहाँ पे आपको जो है दोस्तों कलर्स आप देखेंगे तो Narzo की डिस्प्ले कितनी ज़्यादा आपको ब्राइट मिलती है, ज़्यादा ब्राइट भी है, कलर्स भी इसके अंदर आपको ज़्यादा अच्छे दिए गए हैं। हालांकि 12X जो है ना थोड़ा सा साइज़ में थोड़ा सा बड़ा मिलता है, डिस्प्ले इसकी ज़रा सी बड़ी है, लेकिन जो है दोस्तों क्वालिटी की जब बात आती है जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है, साइज़ से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट डिस्प्ले की क्वालिटी है, तो वो आपको Narzo के अंदर ज़्यादा कमाल की मिल जाती है। और थोड़ा बहुत फ़र्क नहीं है, काफ़ी बड़ा ही फ़र्क है इसमें I P S display और उसके अंदर आपको जो है दोस्तों Narzo में ओ एल ई डी डिस्प्ले दी गई है। तो डिस्प्ले की क्वालिटी को लेकर दोस्तों Narzo 70 Turbo आपको ढाई हज़ार रुपये ज़्यादा महंगा है, लेकिन क्वालिटी में काफ़ी बड़ा ही फ़र्क मिलता है, क्योंकि ओ एल ई डी डिस्प्ले आपको जो दोस्तों मतलब पंद्रह हज़ार के बजट में बहुत ही कम देखने को मिलती है। ज़्यादातर फ़ोन्स में आजकल जो है I P S display आ रही है। Realme के 12X के अंदर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर डिस्प्ले के अंदर नहीं मिलता, क्योंकि डिस्प्ले जो है इसमें I P S दी गई है, लेकिन Narzo में ये खूबी भी मिल जाती है, इसके अंदर आपको डिस्प्ले के अंदर ही फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है। तो ये चीज़ का भी बेनिफिट आपको Narzo में मिल जाता है दोस्तों। एक तो जो है इसके अंदर आपको डिस्प्ले की क्वालिटी, कलर्स, ब्राइटनेस ज़्यादा बढ़िया दिए गए हैं। दूसरे इसके अंदर आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी मिलता है, तो वो चीज़ का भी बेनिफिट आपको मिल जाता है दोस्तों। लेफ्ट साइड से देखेंगे यहाँ पे आपको जो है दोस्तों बिल्कुल प्लेन डिज़ाइन दिया गया है, दोनों में कुछ नहीं मिलता। नीचे की तरफ से आप देखेंगे charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है। Narzo में सिम की ट्रे नीचे मिलती है, 12X में ऊपर की तरफ है। दो सिम कार्ड 5G के, दोनों के अंदर आप दो सिम कार्ड 5G के लगा सकते हैं। साइड में आप देखेंगे वॉल्यूम के बटन्स और पावर के बटन्स हैं। 12X में फिंगरप्रिंट स्कैनर साइड में मिलता है। ऊपर की साइड से देखेंगे दोस्तों यहाँ पे आपको जो है स्टीरियो स्पीकर्स दिए गए हैं दोनों के अंदर, और नॉइस कैंसिलेशन माइक मिल जाता है। तो ये आपको जो है दोनों के अंदर आपको खूबियाँ मिल जाती हैं। इसके अलावा दोस्तों 12X के अंदर दी गई है चार जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल स्टोरेज, और Narzo 70 Turbo में दी गई है छः जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज। तो दो जी बी रैम आपको Narzo में ज़्यादा मिल जाती है। वैसे जो है ना 12X भी आपको छः एक सौ अट्ठाईस भी मिल जाएगा।
बारह मतलब साढ़े बारह हज़ार के आसपास ही। तो मतलब रैम और स्टोरेज का इतना बड़ा मैटर नहीं है, दोनों के अंदर ही सेम मिलती है आपको। ट्वेल्व एक्स के अंदर भी कम रेट में काफ़ी अच्छी मिल जाएगी। यहाँ पे आप डिफरेंस देखिए दोस्तों कलर्स का, दोनों के अंदर आपको जो एंड्रॉइड का फोर्टीन वर्जन मिलता है, चीज़ दोनों के अंदर काफ़ी बढ़िया दी गई है। बैटरी के बारे में बात करें तो दोनों में पाँच हज़ार एम एच के आसपास बैटरी मिलती है। चार्जर भी दोनों के साथ सेम टाइप के ही है, पैंतालीस वॉट के, तो ये चीज़ दोनों में बढ़िया है। बाकी दोस्तों फिफ्टी एम पी मेन कैमरा दोनों के अंदर दिया गया है, लेकिन नंबर तो सेम है, क्वालिटी सेम नहीं है। Narzo 70 Turbo में कैमरा ज़्यादा कमाल का है, कलर्स वगैरह ज़्यादा बढ़िया मिलते हैं इसके अंदर। Realme 12x में मीडियाटेक का Dimensity sixty one hundred plus processor मिलता है। Narzo 70 Turbo में मीडियाटेक का Dimensity seventy three hundred energy processor दिया गया है। तो दोस्तों परफॉर्मेंस में बहुत बड़ा फर्क है। Narzo 70 Turbo बहुत ज़्यादा बढ़िया है ट्वेल्व एक्स से। अगर आपको गेमिंग ज़्यादा करनी है, मल्टीटास्किंग ज़्यादा करनी है, काम वगैरह बहुत ही ज़्यादा करना है फ़ोन से, तो Narzo 70 Turbo आपको बहुत ही मतलब बड़े डिफरेंस के साथ ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है। इतना पैसों में फ़र्क नहीं है दो ढाई हज़ार का, जितना जो है दोस्तों क्वालिटी में फ़र्क है। तो ये सारी खूबियाँ कमियाँ दोनों के अंदर आपको मिलती हैं। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको दोनों में से कौन सा लेना चाहिए कौन सा नहीं। देखिए दोस्तों डिज़ाइन को लेकर तो ट्वेल्व एक्स भी काफ़ी अच्छा है कम रेट में, और रैम और स्टोरेज और बैटरी इसके अंदर भी आपको चार्जर सभी चीज़ें सही मिल जाती हैं। लेकिन अगर आपको डिस्प्ले की क्वालिटी ज़्यादा बढ़िया चाहिए तो दोस्तों ये नार्जो बढ़िया है इस चीज़ के अंदर। डिस्प्ले की क्वालिटी में काफ़ी बड़ा फ़र्क है, ये ज़्यादा बढ़िया है। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर चाहिए तो ये चीज़ भी इसके अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है। इसी के साथ जो है दोस्तों आपको सबसे मेन चीज़ जो है परफॉर्मेंस ज़्यादा बढ़िया चाहिए तो वो चीज़ भी आपको Narzo 70 Turbo में ज़्यादा अच्छी दी गई है और कैमरा भी इसका ज़्यादा अच्छा है। तो क्वालिटी वाइज अगर देखा जाए तो दोस्तों Narzo 70 Turbo आपको जो है दोस्तों ज़्यादा बढ़िया स्मार्टफोन मिलता है और ये सिर्फ दो ढाई हज़ार रुपये महंगा है। तो मैं आपसे ये कहूँगा अगर आप ट्वेल्व एक्स लेने की सोच रहे हैं और आपका बजट थोड़ा सा बढ़ सकता है दो ढाई हज़ार, चाहे थोड़ा रुक के ले लें, Narzo 70 Turbo खरीदिएगा, ये आपके लिए बहुत ही बढ़िया स्मार्टफोन रहेगा अगर आपको इन दोनों में से कोई सा लेना है। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको दोनों में अच्छा कौन सा लगा कौन सा नहीं, नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक करके जरूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि नए वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। हेल्पफुल लगी वीडियो तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।